Hey guys, welcome to the conceptuals. मेरा नाम है देवेंद्र सिंह तोमर और आज हम पढ़ने जा रहे हैं CMR 2017 का चैप्टर नंबर 12 वेंटिलेशन का पार्ट टू। ठीक है, तो इसमें हम देखेंगे आज रेगुलेशन नंबर 161 ऑक्सिलरी फैंस से लेके रेगुलेशन नंबर 173 अंडरग्राउंड रिलाइटिंग स्टेशंस तक देखेंगे। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप कुछ ऑक्सिलरी फैंस वगैरह आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, तो हमारा पहला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 161 जिसका नाम है ऑक्सिलरी फैंस। ठीक है, और इसमें यह बोलता है कि जितने भी ऑक्सिलरी फैंस हैं माइंस में, ठीक है, माइंस में जितने भी ऑक्सिलरी फैंस हैं उनका इंस्टॉलेशन, उनका लोकेशन या फिर उनको इस तरीके से वर्किंग कंडीशन में रखना है कि सफिशिएंट क्वांटिटी में एयर हर एक टाइम, हर वक्त सफिशिएंट क्वांटिटी में एयर सर क्या हो, रीच करे, मतलब कि एयर माइंस के अंदर जाए और रिसर्कुलेशन नहीं होना चाहिए एयर का। ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी है। ठीक है, अब ये भी चीज़ ध्यान में रखना है कि अगर एयर को कहीं से रिसर्कुलेट भी करता है वो, तो वो उस टाइप की एयर में क्या नहीं होना चाहिए, किसी भी प्रकार का इन्फ्लेमेबल या फिर नॉक्सियस गैस नहीं होनी चाहिए या फिर डस्ट नहीं होना चाहिए, जिससे कि जो कि मतलब हार्मफुल हो वर्कर्स के लिए। ठीक है, अब ये कहता है कि जो आपका इलेक्ट्रिकली ड्रिवन अगर आपका auxiliary fan है तो उस केस में उसे आ, मतलब अच्छे से अर्थ में क्या करके रखना है, धर, धरती से उसे कनेक्ट करके रखना है ताकि इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज का एक्यूमुलेशन ना हो, मतलब कि अर्थिंग उसे प्रोवाइड करानी है। ठीक है, अब और क्या यूज़ करना है उसके साथ हमें एयर डक्ट का भी इस्तेमाल करना ज़रूरी रहेगा। ठीक है, एयर डक्ट का भी इस्तेमाल करना है ताकि जो फेस है है ना, जो या फिर किसी फेस में आप हवा पहुँचा रहे हैं या फिर किसी फेस से दूसरी जगह अगर आप हवा पहुंचा रहे हैं या फिर किसी ब्लाइंड एंड में हवा पहुंचा रहे हैं या फिर ब्लाइंड एंड से दूसरी जगह हवा पहुंचा रहे हैं तो आसानी से वो चला जाए। ठीक है, मतलब कि कम से कम लीकेज हो। एयर डक्ट का यूज़ करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि लीकेज को वो घटा देता है। ठीक है, और उसके कारण क्या होता है कि एडिक्वेट सप्लाई ऑफ एयर हमारी फेस तक पहुंचती है और ब्लाइंड एंड तक भी पहुंचती है। ठीक है, ये हमें इंश्योर करना रहेगा लेकिन कि कम से कम तीन मीटर तक फेस से या फिर ब्लाइंड एंड से तीन मीटर तक की दूरी में क्या हो, एयर सफिशिएंट अमाउंट में, एडिक्वेट अमाउंट में एयर वहाँ पे प्रेजेंट हो। अब ब्लाइंड एंड होता क्या है? ब्लाइंड एंड बेसिकली मान लीजिए ये हमारा फेस है, ठीक है, ये वर्किंग फेस है यहाँ पे हमारा, ये यहाँ तक हमने वर्क किया, ठीक है, इसको इस फेस में यहाँ तक वर्क किया, उसके बाद हमने आगे वर्क ही नहीं किया, तो ये क्या हो जाएगा, आपका ब्लाइंड एंड हो जाएगा। बाकी आपका इधर बाकायदा जैसे नॉर्मल mining होती है, ठीक है, उस टाइप से काम चल रहा है इस डायरेक्शन में, लेकिन यहाँ पे ये ब्लाइंड एंड बन चुका है। ठीक है, तो इसको हम ब्लाइंड एंड बोलते हैं। ठीक, तो उसी की बात यहाँ पर कर रहा था। ठीक है, तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। ठीक, यहाँ पे आप डक्ट को देख पा रहे होंगे कि डक्ट किस टाइप से ये है डक्ट, ठीक है, और ये इस टाइप से हम ब्रैटिस का यूज़ करते हैं ताकि हमारे एयर का रिसर्कुलेशन वगैरह ना होने पाए। ठीक है, अगला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 162 precautions against fire in ventilation appliances, ठीक है। इसमें यह बोलता है कि अगर किसी भी जितने भी मैकेनिकल वेंटिलेटर्स हैं सरफेस पे, उन सब का इंस्टॉलेशन एक फायर प्रूफ हाउसिंग में ही होना चाहिए, ठीक है। जितने और जितने भी auxiliary fan के अलावा जितने भी फैंस यूज़ किए जा रहे हैं बिलो द ग्राउंड, ठीक है, उन उन फैंस के आसपास इस तरीके से हमें काम करना है कि मान लीजिए कहीं पे एक्सपो का कार्बोनेशियस मटीरियल है रूफ में, साइड्स में, फ्लोर में, या फिर कोई भी कोल है, या फिर कोई भी मतलब ऐसी चीज़ है जो कि आग पकड़ सकती है इन फैंस के आसपास, तो हमें क्या करना है, उन्हें मेजनरी वर्क मेजनरी वर्क से मतलब कि ईंट्स वगैरह का यूज़ करके या फिर फायर रेजिस्टेंट सीलेंट की मदद से हमें क्या करना है, उन्हें ढक देना है, ठीक है। और ये कितनी दूरी तक ये काम करना है, फे, फैन से पाँच मीटर की दूरी तक हमें यह काम करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि आ, क्या हो कि आग कहीं और हर डायरेक्शन में होना चाहिए ताकि आग ना पकड़ने पाए, ठीक है। और भाई कोल्ड डस्ट को ढकने का एक और फ़ायदा ये रहता है कि वहाँ पर मतलब कि मान लीजिए डस्ट है है ना, और आपने फ़ैन चला दिया तो क्या होगा, डस्ट पूरे माइंस में फैल जाएगा, ठीक है। तो इसलिए भी हमें ये सब चीज़ें करनी चाहिए, ठीक है। अगला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 163, जिसके बारे में मैंने इसमें नहीं लिखा है, अपने पीपीटी में नहीं डाला था, ठीक है। इसमें कुछ खास नहीं, इसमें सिर्फ इतना बोलता है रेगुलेशन नंबर 163 में ventilation plans to be brought up to date, ठीक है। वेंटिलेशन प्लान्स जितने भी आप बनाएंगे माइंस में उन्हें अप टू डेट बनाना, अप टू डेट करके रखना है। उनके में हर एक चीज़ का पोजीशन, वेंटिलेटर का पोजीशन, फ़ैन का पोजीशन, इंस्टॉलेशन, उनका इरेक्शन, रिमूवल, अल्ट्रेशन, इंस्टॉलेशन, ये सारी चीज़ें मतलब जितनी भी डिटेल्स होती हैं सर्वेयर द्वारा उसमें अप टू डेट करके रखना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके बाद वाला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 164 ऑब्स्ट्रक्शंस, इंटरप्शंस एंड अल्ट्रेशंस। इसमें ये बोला गया है कि किसी भी प्रकार का मटेरियल या फिर डेब्रिज को रास्ते में नहीं पड़ा होना चाहिए, क्रॉस कट में, रोडवे में, ठीक है, ताकि जिसके कारण क्या होगा, वेंटिलेशन में ऑब्स्ट्रक्शन पैदा होगा, मतलब कि वेंटिलेशन में बाधा आएगी, ठीक है। अब कहीं पे भी आ, ऐसी वर्किंग, जितने भी रोडवेज हैं या फिर वर्किंग से बिलो ग्राउंड जहाँ पे एडिक्वेट अमाउंट में वेंटिलेशन नहीं पहुँच रहा है, तो उस जगह को क्या कर देना है, फेंसिंग कर देना है और बैरिकेड कर देना है, ठीक है। अगर किसी भी कारण से मतलब कोई भी पर्सन ये पाता है कि आ, वहाँ किसी जगह पे ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है वेंटिलेशन में, किसी चीज़ के कारण इंटरफेरेंस हो रहा है या फिर वेंटिलेशन की डेफिशिएंसी हो रही किसी भी पार्ट में, तो उस जगह को क्या करेगा, वो ऐसे स्टेप्स उठाएगा ताकि इमीडिएट स्टेप्स उठाएगा ताकि उन चीज़ों को क्या कर सके, वहाँ से रेमेडी कर सके, या फिर उस वर्किंग प्लेस को वो क्या कर देगा, सीज कर देगा, ठीक है, उस केस में। अगला हमारा अगला रेगुलेशन है regulation number 165 precautions against gas during dewatering and de reopening, sorry, है ना। अगर आपको अपने किसी माइन में या माइन के किसी भी पार्ट को क्या करना है, डीवाटरिंग करना है या फिर रीओपनिंग करना है, ठीक है, तो उस केस में आपको अगर ये काम करना है तो कोई भी डिसयूज्ड वर्किंग है या फिर शाफ्ट है, शाफ्ट है, ठीक है, उसे डीवाटरिंग करना है अगर, तो आपको एक कॉम्पिटेंट पर्सन वहाँ पे हर वक्त मौजूद रहना चाहिए, जो कि कांस्टेंट, उसकी कांस्टेंट सुपरविजन में ये काम होगा, ठीक है। और उसके पास हर वक्त सेफ्टी लैंप या फिर सेफ्टी टॉर्चेस वगैरह होने चाहिए, ठीक है। और कम से कम एक फ्लेम सेफ्टी लैम्प तो हर वर्किंग प्लेस के पास होना चाहिए ताकि आसानी से दिखाई दे, ठीक है, जो भी वर्कर्स वर्क कर रहे हैं वहाँ पे। अब हमें क्या करना है कि अगर कोई भी माइन या माइन का पार्ट सात दिन से ज़्यादा के लिए, सात दिन से ज़्यादा समय के लिए क्या है, वर्क उसका बंद है, ऑपरेशंस उसमें नहीं हो रहे, सात दिन से ज़्यादा हो गया है, ठीक है, डिसकंटिन्यूएंस हुआ है और उसे हमें रीओपन करना है, तो उस केस में हमें इंस्पेक्शन करना पड़ेगा, ठीक है। और कॉम्पिटेंट पर्सन उसका री इंस्पेक्शन करेगा, फ्लेम सेफ्टी लैंप अपने साथ ले जाएगा जो कि अप्रूव्ड होना चाहिए, ठीक है, और उसमें डिटरमाइन करेगा कि कोई भी इन्फ्लेमेबल, नॉक्सियस या फिर डेफिशिएंसी ऑफ ऑक्सीजन तो नहीं है, ठीक है। ये सारी चीज़ें उसे डिटरमाइन करनी पड़ेंगी। अगला रेगुलेशन है regulation number 166, precautions against inflammable and noxious gases. इसमें ये बोला है कि इन्फ्लेमेबल गैस कहाँ पाई जाएगी, कहीं भी पाई जाएगी, है ना, तो वो हमें कैसे पता चलेगा। जैसे कि बहुत बार गैस टेस्टिंग में सवाल पूछा जाता है, हम कब कहेंगे कि गैस हमें मिली है, ठीक है, तो हम कब कहेंगे हमें गैस मिली है, इस सवाल का जवाब मैं आज आपको बताता हूँ। इसमें यह है, पहला पॉइंट है कि अगर मीथेन डिटेक्टर से 0.1% या फिर उससे ज़्यादा गैस पाई जा रही है तो उसे डिग्री वन गैसी सीम्स कहेंगे, ठीक है। अगर मीथेन डिटेक्टर से 0.55% या फिर उससे ज़्यादा गैस पाई जा रही है तो उसे डिग्री टू गैसी सीम कहेंगे। और अगर फ्लेम सेफ्टी लैम्प से या फिर आ, मीथेन डिटेक्टर से 1.25% से ज़्यादा इन्फ्लेमेबल गैस पाई जा रही है तो उसे हम कहेंगे कि ये डिग्री थ्री गैसी सीम है, ठीक है। ये चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। अगर आपसे दोबारा कोई सवाल पूछे कि हम कब कहेंगे गैस मिली है, तो ये अब कहेंगे कि गैस मिली है, ठीक है, इससे ज़्यादा परसेंटेज अगर होगा तो, ठीक है। गैसी डिग्री वन के लिए बता दिए zero one point one, zero point one percent, degree two के लिए जीरो पॉइंट फाइव परसेंट और डिग्री थ्री में गैसी सीम के लिए वन पॉइंट टू फाइव परसेंट से ज़्यादा, ठीक है। अब कहीं भी माइंस में कहीं भी, है ना, माइंस में कहीं भी इन्फ्लेमेबल या फिर नॉक्सियस गैस पाई जाती है, ठीक है, उस केस में सारे पर्सन्स को वहाँ से विड्रॉ कर लेना और उस एरिया को क्या कर देना है, फेंसिंग कर देना है, ठीक है। और किसी भी पर्सन को वहाँ एंटर करने के लिए अलाउ नहीं करेंगे और गैस को वहाँ से हटाने के लिए हमें क्या करने पड़ेंगे, स्टेप्स लेने पड़ेंगे, ठीक है। और जितने लोगों की ज़रूरत है रिटर्न साइड में उतने ही लोगों को वहाँ पर रखना है, उसके अलावा जितने भी लोग होंगे वहाँ पर रिटर्न साइड में उन सभी को विड्रॉ कर लेना है, ठीक है। अगला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 167, जिसका जो है inspection of unused workings for gas, ठीक है। अनयूज्ड वर्किंग का हम क्या करेंगे, गैस के लिए इंस्पेक्शन करेंगे। अगर कोई फेयरी सीम है या फिर गैसी सीम है सेकेंड और थर्ड डिग्री की, ठीक है, जहाँ पर रीजनल इंस्पेक्टर अगर चाहे तो राइटिंग में ऑर्डर दे सकता है कि इन अनयूज्ड वर्किंग्स का जो भी सील्ड, जिनकी सी, जो कि सील्ड ऑफ नहीं है, उनका सात दिन में कम से कम एक बार इंस्पेक्शन कॉम्पिटेंट पर्सन द्वारा होनी चाहिए कि वहाँ पे इन्फ्लेमेबल या फिर नॉक्सियस गैसेस तो प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। अगला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 168, जिसमें कि ये बोला गया है कि किसी कोई भी लैंप या फिर लाइट यूज़ नहीं करना है, ठीक है, अप्रूव्ड सेफ्टी लैंप या फिर टॉर्च का ही इस्तेमाल करना है, जो कि central electricity authority authority regulation 2010 द्वारा जो कि अप्रूव्ड है और चीफ इंस्पेक्टर द्वारा राइटिंग में ऑर्डर किया करके देकर ही अप्रूवल किया गया है उसका, ऐसी चीज़ों का ही माइंस में यूज़ करना है, ठीक है। अगला रेगुलेशन है regulation number 169, determination of percentage of inflammable gas and of environmental conditions. अब ये बोलता है कि जहाँ पर भी इलेक्ट्रिकल एनर्जी का इस्तेमाल किया जा रहा है वेंटिलेटिंग डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, तो उनका उसका डिटर्मिनेशन उस केस में इन्फ्लेमेबल गैस का जो डिटर्मिनेशन होगा परसेंटेज का जनरल बॉडी ऑफ एयर में, वो कैसे करना है, ठीक है। तो पहली चीज़ तो कैसे कौन करेगा, कॉम्पिटेंट पर्सन द्वारा होना चाहिए। दूसरी चीज़ ये बोलता है कि जो डिटर्मिनेशन होगा या तो एनालिसिस होगा एयर का या फिर आ, मतलब कोई भी डिटेक्टर अपरेटस वगैरह आप यूज़ करके गैस का एनालिसिस करेंगे एयर का, या फिर आप सैम्पलिंग करेंगे, ठीक है, सैम्पल कर लेंगे। अब सैम्पल जो होना चाहिए उसको आप लेने लेंगे तीन दिन के भीतर भीतर उसे कहाँ भेजना है, एनालिसिस के लिए भेज देना है सैम्पलिंग को, ठीक है। अब जो सैम जो भी आप यूज़ कर रहे हैं अपरेटस, ठीक है, डिटर्मिनेशन के लिए, वो सारे के सारे अपरेटस क्या होने चाहिए, मैन्युफैक्चरर द्वारा कैलिब्रेटेड होने चाहिए और चीफ इंस्पेक्टर द्वारा टाइम टाइम पर क्या होने चाहिए, अप्रूव्ड होने चाहिए, ठीक है। अब ये बोलता है कि जो एयर के सैम्पल्स लिए जा लिए जाने चाहिए वो आ, कुछ भी पॉइंट कुछ ही पॉइंट्स पे लिए जाने चाहिए, ठीक है, सुटेबल पॉइंट्स पे, ठीक है, जो कि मैनेजर द्वारा फिक्स किए गए होंगे इनटेक साइड में पहली वर्किंग फेस प्लेस के और रिटर्न साइड में लास्ट वर्किंग प्लेस के, ठीक है, जो भी डिस्ट्रिक्ट का लास्ट वर्किंग प्लेस होगा और फर्स्ट वर्किंग प्लेस होगा, ठीक है, उसके इनटेक और रिटर्न साइड में। अब डिटर्मिनेशन जो होना चाहिए, अब रीजनल इंस्पेक्टर अगर चाहे तो इन सारे पॉइंट्स को अनसुटेबल भी बता सकता है और कुछ नए पॉइंट्स भी ऐड कर सकता है कि भाई इन इन पॉइंट्स पर भी आपको क्या करना पड़ेगा, गैस का डिटर्मिनेशन करना पड़ेगा, ठीक है। अगर determination shall be made, the determination shall be made और samples of air taken as the case may be once at least in every seven days. सात दिन में एक बार आपको क्या करना पड़ेगा, एयर का डिटर्मिनेशन करना पड़ेगा और सैम्पल्स लेने पड़ेंगे एयर के, ठीक है। अगर डिटर्मिनेशन में क्या आ रहा है, percentage of inflammable gas 0.8% से ज़्यादा आ रहा है, तो उस केस में आप क्या करेंगे, हर 24 घंटे के चौबीस हर 24 घंटे के अंदर वहाँ का सैम्पलिंग करेंगे, ठीक है, एग्जामिनेशन करेंगे, वहाँ की गैस का डिटर्मिनेशन करेंगे। और यह काम आपको कब कब तक करना है, अगले सात दिनों तक यह काम आपको करना है, जब तक कि रीजनल इंस्पेक्टर राइटिंग में ना बोल दे कि भैया बस करो, अब ज़्यादा नहीं आ रहा है, ठीक है। अगर ज़्यादा नहीं आएगा तो दूसरा चीज़ ये बोलता है कि अगर आपके कहीं पे भी आपने डिटर्मिनेशन किया और वहाँ पे 0.6 परसेंट से कम इन्फ्लेमेबल या फिर इन्फ्लेमेबल गैस का परसेंटेज आ रहा है 0.6 परसेंट से कम, तो उस केस में आप 30 दिन में कम से कम एक बार तो आपको करना पड़ेगा, ठीक है, बाकी दिन आपको नहीं करना पड़ेगा, ठीक, कोई दिक्कत नहीं रहेगी उसमें, ठीक है। अब बोलता है कि अगर किसी डिटर्मिनेशन में वेंटिलेटिंग डिस्ट्रिक्ट में जो परसेंटेज है इन्फ्लेमेबल गैस का 1.25 परसेंट से ज़्यादा हो जाता है तो उस जगह का क्या करना है, इलेक्ट्रिसिटी का सप्लाई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी का सप्लाई क्या कर देना है, तुरंत ही कट ऑफ कर देना है, ठीक है। अगला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 170 मॉनिटरिंग डिवाइसेस, जिसमें कि ये बोलता है कि चीफ इंस्पेक्टर द्वारा अगर वो चाहे तो ये सॉरी ये एक चीज़ बता दूँ, ये नया रेगुलेशन है इस साल, ठीक है। चीफ इंस्पेक्टर द्वारा राइटिंग में एक ऑर्डर दिया जा सकता है कि जितने भी माइंस हैं उन सभी में एक approved environmental monitoring device setup होना चाहिए जो कि कंटिन्यूसली माइन के एनवायरनमेंट को, एनवायरमेंटल कंडीशंस को रिकॉर्ड करके एक डाटा प्रोवाइड कराता रहे, ठीक है। दूसरा ये भी बोल दिया गया है अब कि माइन के एयर का जो सैम्पलिंग किया जा रहा है वो गैस क्रोमेटोग्राफी या फिर कोई भी उसके इक्विवेलेंट टेक्निक द्वारा ही होना चाहिए, ठीक है। दूसरा गैस क्रोमेटोग्राफी, क्रोमेटोग्राफी मतलब क्या होता है यार कि कलर, कलर के बेसिस पे है ना, जो क्या किया जाता है गैसेस को एक चीज़ से पास किया जाता है किसी भी केमिकल से, अगर उसका कलर चेंज हो गया तो हमको उसके मदद, उसकी मदद से परसेंटेज पता चल जाता है कि यहाँ पे ये गैस है इतनी परसेंटेज में है, ठीक है। अगला रेगुलेशन है regulation number 171 general precautions in gassy mines, है ना। गैसी माइंस में जनरल प्रिकॉशंस क्या लेने हैं। अब कोई भी वर्किंग या फिर गैलरी का जो एक्सटेंशन है, ठीक है, तीन मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए नियरेस्ट वेंटिलेशन कनेक्शन से। नियरेस्ट वेंटिलेशन कनेक्शन क्या होता है, नियरेस्ट वेंटिलेशन कनेक्शन ये मान लीजिए आपका फेस है, ठीक है, तो बोलता है इसको ये आपका नियरेस्ट वेंटिलेशन कनेक्शन है, ठीक है, ये इससे तीन मीटर के से आगे, यहाँ से आपको तीन मीटर आगे नहीं जाना है जब तक कि आप क्या ना प्रोवाइड करा दें, डक्ट वगैरह प्रोवाइड ना करा दें, ताकि एयर का आसानी से वहाँ पर पहुँच सके, मतलब एयर की कोर्सिंग वहाँ तक होनी चाहिए, ठीक है, किसी भी फायर रेजिस्टेंट पाइप से, ट्यूब से, ब्रेटिसस से या फिर किसी भी मटेरियल से, ठीक है। फेस से तीन मीटर की दूरी पर कम से कम आपको ये मेंटेन करके चलना है कि एयर आसानी से वहाँ पर पहुँच रही है, ठीक है। दूसरा ये बोलता है कोई भी नैरो में, नैरो या फिर एडवांस गैलरी आपको नहीं ड्राइव करनी है। कहाँ से, जो भी वाइड एंड गैलरी, कभी कभार क्या कर दी जाती है, गैलरी गलती से वाइड हो जाती है या फिर वाइड है ना, वाइड हो जाती है, तो उस केस में वहाँ से तीन मीटर आगे तक आपको क्या नहीं करना है, किसी भी प्रकार का आ, मतलब नैरो गैलरी ड्राइव नहीं करना है, ठीक है, जब तक कि आप वहाँ पर क्या ना कर दें, एयर प्रोवाइड ना करा दें, ठीक है। उसके बाद बोलता है कि जितने भी स्टॉपिंग्स हैं मेन इनटेक और मेन रिटर्न एयरवे के बीच में, ठीक है, उन्हें बहुत ही अच्छे तरीके से मजबूती से बिल्ड करना है, सब्सटेंशियली बिल्ड करना है, और जितने भी एयर क्रॉसिंग्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है, उन्हें इस तरीके से मेंटेन करना है और इस तरीके से उन्हें कंस्ट्रक्ट करना है कि वो एक्सप्लोजन के फोर्स को झेल सकें, ठीक है। अगला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 172 कॉन्ट्राबैंड्स।
इसमें ये बोलता है कि किसी भी पर्सन को ये अलाउड नहीं है कि वो अंडरग्राउंड माइंस में सिगार लेके जाए, सिगरेट, बीड़ी या फिर कोई भी स्मोकिंग अपरेटस अंडरग्राउंड में लेकर जाए या फिर किसी भी प्रकार का मोबाइल फ़ोन लेकर जाए, ठीक है, ये भी ये किसी भी पर्सन को अलाउड नहीं है, ठीक। और आ, ये कहता है कि एक कॉम्पिटेंट पर्सन को, बैंक्समैन के अलावा एक कॉम्पिटेंट पर्सन को हर वक्त माइन के एंट्रेंस एंट्रेंस पे होना चाहिए, ताकि वो क्या करे, जितने भी पर्सन अंदर जा रहे हैं उन सभी का इंस्पेक्शन करे, उन सभी को चेक करे कि भैया ये सब सामान लेकर तो नहीं जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद कहता है कि ये जो भी कॉम्पिटेंट पर्सन को आपने वहाँ पर खड़ा किया है तो उसे रेगुलेशन नंबर 179 के सब रेगुलेशन नंबर 2 के अलावा कोई भी दूसरी ड्यूटी नहीं देनी है, मतलब कि लैंप रूम के अलावा वो कोई दूसरा काम, इसके अलावा वो लैंप रूम का काम कर सकता है और कोई दूसरा काम वो उसे आप नहीं दे सकते हैं, ठीक है। बोलता है कि अब जो भी सर्च करे, जो भी पर्सन को अपॉइंट किया गया होगा कॉम्पिटेंट पर्सन को इस काम के लिए, वो सारी चीज़ें वहाँ पे सर्च करेगा, ठीक है। वो क्या करेगा, वो चाहे तो जिस भी पर्सन की चेकिंग कर रहा है उसके पॉकेट्स को पूरे को बाहर उल्टा करवा सकता है, बाहर निकलवा सकता है कि भाई कोई सामान तो नहीं रखा है। उसके हाथ को ऊपर करवा के उसके पूरे हर जगह कपड़ों में भी चेक करेगा कि कोई सामान तो छुपा के नहीं ले जा रहे हैं। और जितने भी आर्टिकल्स उसे लगते हैं कि इस पर्सन के पास होंगे, है ना, तो वो सारे आर्टिकल्स की वो चेकिंग, एग्जामिनेशन वगैरह, अगर कोई भी आर्टिकल उसे मिलता है, कोई भी सामान उसे मिलता है तो उसका भी एग्जामिनेशन वो करेगा कि हाँ भाई ये कहीं गलत तो नहीं है, ठीक है। अब किसी भी पर्सन को उसने मान लीजिए एक बार क्या कर लिया, आ, सर्च कर लिया, ठीक है, उसमें अब वो पर्सन बाहर नहीं आ गया और दोबारा फिर से घुस रहा है अंदर, तुरंत ही बोला कि नहीं मैं थोड़ी देर से आता हूँ, और थोड़ी देर से आया और फिर से उसका मतलब कि जो कॉम्पिटेंट पर्सन वहाँ पर होगा तो उसका दोबारा से उसको सर्च करेगा, और अगर वह आदमी यह करने से मना करता है तो उसे इस रेगुलेशन का उल्लंघन कर, ये का माना जाएगा कि उसने इस रेगुलेशन का उल्लंघन किया है, ठीक है। अगला रेगुलेशन हमारा रेगुलेशन नंबर 173 अंडरग्राउंड रिलाइटिंग स्टेशन। ये कहा जा रहा है कि मैनेजर जो है तो लैंप स्टेशन वगैरह प्रोवाइड कराएगा, ठीक है, ताकि सेफ्टी लैंप्स को क्या किया जा सके, रिलाइट किया जा सके। उन लैंप स्टेशन को क्या कि उन लैंप स्टेशन पर एक बोर्ड वगैरह लगा होना चाहिए, उस बोर्ड में लिखा होना चाहिए साफ साफ अक्षरों में क्या, रिलाइटिंग स्टेशन लिखा होना चाहिए, और एक पर्सन वहाँ पर हर वक्त अपॉइंट होना चाहिए, और उस पर्सन के पास, जिस भी कॉम्पिटेंट पर्सन को वहाँ पर अपॉइंट किया गया है उसके पास क्या होना चाहिए, गैस टेस्टिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए। मतलब मेरे को तो लगता है दुनिया का सबसे महंगा सर्टिफिकेट यही है, गैस टेस्टिंग सर्टिफिकेट। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। तो ये था हमारा चैप्टर ख़त्म हुआ, सेकंड पार्ट था, ठीक है। अब वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा मेरे चैनल को, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे बताइए कि हाँ mining के वीडियोस और mining की बुक के बारे में अब ऑनलाइन भी सब कुछ डाटा मिलना स्टार्ट हो गया है, ठीक है। मैं आपको क्वेश्चंस के वीडियो जल्द से जल्द प्रोवाइड कराने की कोशिश करूंगा, अगर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स आएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स आएंगे तभी। ओके, तब तक के लिए good bye, thank you and all the best.